हमारे साथ मौजूद है Rana Mubashir साहब, senior anchor person and analyst. Thank you so much for joining us Rana साहब। गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप?
Very good morning to all of you जी, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल ठीक। राना साहब, दुबई की अगर बात करें, फिर से जो है ना वो सियासत का मरकज़ बना हुआ है और Nawaz शरीफ और आसिफ अली Zardari जो है वो दुबई पहुंच चुके हैं।
बेहतरीन, ज़बरदस्त।
दोनों रहनुमाओं के जो है ना दरमियान अहम मुलाकात मुतवक्के है। क्या कहेंगे, क्या बड़े फैसले हो सकते हैं इस मीटिंग में?
जो मीटिंग हुई थी ना दुबई में Emirates Hill में, अच्छा Emirates Hill में इसलिए की जाती है, एक तो वहाँ पे वो लोग रहते हैं जाके, सेकेंडली वहाँ पे जो मूवमेंट है बड़ी रिस्ट्रिक्टेड होती है और जो अंदर गेस्ट रह रहे होते हैं, जो वहाँ पे लोग रहते हैं, वही किसी को अगर अंदर इनवाइट करें या बुलाएं तो फिर ही हो सकता है वो अंदर आ सके, वैसे नहीं आ सकते।
जी। हम्म
जैसे मैंने आपको पहले भी शायद बताया हो कि जैसे हमारे <laughs> पाकिस्तान में होता है कि हम लोग रिपोर्टर्स और ये हम लोग सारे डी एस एन जीज हम लोग भगा देते हैं, हमें पता चले कि किसी जगह पे कोई अहम शख्सियत जो है या मीटिंग जारी है या
हम्म
हम्म
बैठा हुआ है, एक्सक्यूज एक्सक्यूज मी, तो वहाँ पे पहुंच जाते हैं। It doesn't work that way in Dubai.
Hmm
So basically it's like a place where you can like talk whatever you feel like.
Hmm
Secondly there WhatsApp as said, तो वो व्हाट्सएप भी नहीं है वहाँ पे एज सच, तो वो इस तरह चलता रहता है वहाँ पे काम।
हम्म
जी।
बट पिछली जो मीटिंग्स थी उसमें एज सच कुछ निकला नहीं था,
बिल्कुल।
हम्म
एक्सक्यूज मी, सो उसमें प्रॉब्लम्स थी, उसमें कुछ चीज़ें ऐसी थी जो कि सॉल्व नहीं हुई थी। ख़ास तौर पे मौलाना साहब जो है, आपको पता है, वो नाराज़ हो जाते हैं,
हम्म
बिल्कुल।
उनको तो मौका चाहिए ना, वो किसी ना किसी से नाराज़ हो जाते हैं।
<laughs>
सो वो नाराज़ हो गए थे।
जी।
तो राणा साहब, नाराज़गी भी तो जायज़ थी।
और
आप दो पार्टियां मिल रही हैं, आपने मौलाना साहब को इनवाइट ही नहीं किया वहाँ पर।
पावर गेम इज़ डिफरेंट यार, there is power game is very different. और मेरे ख्याल में हमें तो अब समझ आ गई कि पावर गेम में तो बड़ी मुख्तलिफ चीज़ें होती हैं। वहाँ पे जैसे हम लोग एक दूसरे के साथ रख रखाव रखते हैं, on the face of it वो लोग रखते हैं ज़रूर, लेकिन अंदर से the situation is very different. खैर एनीवेज, मौलाना साहब की एक वर्थ है, मौलाना साहब को इसलिए उन्होंने इनवाइट कर लिया कि ना कि आखिरी वक्त में कोई ना कोई वहाँ पे कोई मसला ना खड़ा कर दे पाकिस्तान के अंदर।
जी।
But then he is there and I personally think what's going to happen is कि इलेक्शंस में कैसे वर्कआउट करनी है चीज़ें और इलेक्शंस के बाद कैसे वर्कआउट करनी है चीज़ें, ये एक वहाँ पे एक टीडीएस जॉब है जो करने के वहाँ पे ये लोग बैठे हुए हैं।
हम्म
uh, ख़ास तौर पे मौलाना साहब की वहाँ पे जो uh, क्या स्टैंडिंग होगी के पी के के अंदर, क्योंकि के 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 अंदर इस वक्त भी मौलाना साहब को हीट फेस करनी है
हम्म
बिल्कुल।
पीटीआई से, पीटीआई की सपोर्ट वोटर्स की तरफ से हीट फेस करनी पड़ रही है, डिस्पाइट the fact कि परवेज खटक जो है वो अपना एक ग्रुप बना रहे हैं, लेकिन उनके पास जो खटक साहब के पास जो ग्रुप इस वक्त तक मौजूद है वो ऐसा कोई आ, बड़े नाम नहीं है सच।
हम्म।
हम्म।
सो इसलिए वो वहाँ पे प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही हैं।
जी।
राना साहब, ये कहिएगा कि इंटरिम पीएम से मुतल्लिक ये गुफ्तगू होगी और किसी एक नाम पर इत्तेफाक करना भी ज़रूरी है। इसहाक डार साहब का नाम नॉमिनेट किया गया पीएमएलएन की जानिब से, किस तरह से देखते हैं इस सारी सूरत हाल को एंड why Ishaq Dar?
Ishaq Dar साहब का नाम इसलिए वहाँ पे रखा गया सामने, अभी भी बड़े नाम यहाँ पे घूम फिर के आगे ख़त्म हो गए, फिजल आउट कर गए, लेकिन इसहाक डार साहब का नाम इसलिए रखा गया है कि चाहते ये ये है कि न्यूटी रहे, क्योंकि कॉन्टिन्यूटी अगर रहेगी तो कॉन्टिन्यूटी में इसहाक डार जो है फाइनेंस मिनिस्टर रह चुके हैं और उस उनको जनाब डील करने में आसानी होगी जो डोनर एजेंसीज हैं उनके साथ।
हम्म।
सो उनको इसलिए वहाँ पे पिच किया गया है कि वो जनाब शायद वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर बन जाए। सो इसलिए कॉन्टिन्यूटी के लिए किया है कि इकोनॉमिक कॉन्टिन्यूटी रहे, और अगर ये जो स्पैन है ये केयर टेकर का, ये अगर थोड़ा सा स्ट्रेच भी हो जाए तो उसमें एज सच कोई प्रॉब्लम्स ना आए, क्योंकि चंक अभी आने हैं बाकी आईएमएफ, सो जब चंक वापस आने हैं आईएमएफ से और भी आने, तो इसलिए कोई हर्डल्स ना हो, सो इसलिए उनका नाम पिच किया गया है।
हम्म। जी। हम्म। जी।
और उसके बाद कैबिनेट जो है वो भी डिसाइड की जाएगी वहाँ पे, आ, कुछ नाम हैं उन पे जनाब they'll go through it, brainstorming होगी, तीनों बैठ के ब्रेनस्टॉर्मिंग करेंगे।
जी। हम्म।
सो वो बैठ के दुबई में ये भी डिसाइड होगा कि कौन केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर, कौन कौन केयर टेकर सेटअप के अंदर कौन कौन सी कैबिनेट में लोग होंगे।
हम्म। अच्छा राना साहब, खबरें तो ये भी आ रही हैं कि निगरान वज़ीर आज़म कोई ब्यूरोक्रेट या फिर कोई टेक्नोक्रेट भी हो सकता है, और पीपल्स पार्टी का ये कहना है कि निगरान वज़ीर आज़म का जो ओहदा है ये सियासतदान का हक है। क्या कहेंगे, किसके पास जाने वाला है ये ओहदा? क्या कोई ब्यूरोक्रेट भी इसको लेके जा सकता है या फिर नहीं, सियासतदान के ही हिस्से में आने वाला है?
देखें, बेसिकली होना तो ये चाहिए, जो आ, मेरी सोच है, मेरी राय है, वो ये है कि होना ये चाहिए कि केयर टेकर सेटअप का केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर वो होना चाहिए who is not a politician,
हम्म।
हम्म
ठीक है?
ओके। हम्म।
क्योंकि वो अगर पॉलिटिशियन नहीं होगा ना तो उसका स्टेक पे कुछ नहीं होगा, ठीक है?
बिल्कुल।
सो वो अपना बिल्कुल फोकस्ड रह के जीरो इन करेगा सिर्फ और सिर्फ जो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी है, and that is like elections, so उन पे फोकस करेगा और डे टू डे अफेयर्स जो है स्टेट के उनको रन करेगा। सो वो इधर उधर टिल्ट टुवर्ड्स एनीवन, ठीक है?
हम्म।
सो अगर सियासतदान नहीं होगा तो I personally think it's a good thing, ठीक है?
Perfect. हम्म। Alright.
राना साहब, दो तीन आम नुकात हैं सर, ये कहिएगा कि पीपल्स पार्टी का मूड क्या लगता है आपको?
और
पीपल्स पार्टी के मूड को देखकर आपको लगता है कि इसहाक डार साहब के नाम पर इत्तेफाक हो पाएगा? और फिर दूसरा ये कि अगर इसहाक डार साहब इंटरिम पीएम बनते हैं और फिर इंतखाबात होते हैं तो इस बात की गारंटी कौन देगा कि बाद में कोई इस तरह से फड्डा नहीं पड़ेगा कि जो है वो साइड ली गई या ये प्रॉपर न्यूट्रल इंतखाबात थे, क्योंकि केयर टेकर सेटअप का काम ही न्यूट्रल इंतखाबात करवाना है।
बड़ा अच्छा क्वेश्चन है आपका। देखिए, बाद में क्वेश्चन मार्क्स तो रेज होने ही होने हैं, चाहे आप सही कराएं, चाहे आप थोड़ा सा उसको मैनेज करने की कोशिश करें, वो तो क्वेश्चन मार्क्स तो उठने ही उठने हैं इन ईदर वेज, ठीक है। सो वो हमेशा रहा है और ये हमेशा होता रहेगा, इसमें कोई रॉकेट साइंस है ही नहीं है। बट देन अगेन अब यहाँ पे जो इश्यूज हैं वो वो डिफरेंट है। हम लोगों को चाहिए ये कि हम लोग थोड़ा सा out of the box thinking लेके आए, क्योंकि ये नॉट नाइन्टीज एरा, हम थोड़ा सा चीज़ें बहुत चेंज हो चुकी हैं यहाँ पे, ठीक है। सो हमें अगर एक ऐसा सियासतदान नहीं होगा तो जो मिनिमाइज हो जाएंगी चीज़ें कि जनाब वो था और वो न्यूट्रल प्राइम मिनिस्टर था, केयर टेकर, और वो जनाब उसने इंतखाबात करवाए और उसकी एक रिप्यूट भी हो।
जी।
अगर उसकी रिप्यूट भी होगी वो न्यूट्रल होगा और उसके बाद जनाब उसका कोई किसी पार्टी से ताल्लुक नहीं होगा, तो डेफिनेटली मिनिमाइज हो जाएंगी चीज़ें, प्रेशर मिनिमाइज हो जाएगा।
अगर आप गैर जानिबदार और बेलाग तज्ज़ियों और तबसरों में दिलचस्पी रखते हैं तो अभी सुनो न्यूज़ का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।